तो प्रशनावली 13.3 में दो कोश्चन तक बन गया था तो आज हम लोग तीसरा कोश्चन पढ़ने वाले हैं ठीक है तो चलिए ध्यान से देखिएगा बहुत ही मज़ेदार कोश्चन है देखें क्या कह रहा है तीसरा कोश्चन ब्या साथ मीटर वाला 20 मीटर गहरा एक कुणा खोदा जाता है और खोदने से निकली हुई मीटी को समार रूप से फैला कर 22 मीटर गुना 14 मीटर वाला चबुतरा बनाया जाता है जिसे एक चबुतरा बनाया गया है तो कह रहा है कि इस चबुतरे की उचाई ग्यात किजिए देखिए इसमें फीगर नहीं भी बनाएगा तो कोई दीकत नहीं है तीसरा कोशन है तेरा पुएंट इन का सबसे पहले हम मालेंगे माना की कि चबुतरे की उचाई है है ठीक है अब यहां पर देखिए है चुकी कुँआ तो अ होटा को तो यहां पर यहां पर क्या अधिया है यहां आपका 7 मीटर कि हम तो आर बराबर कितना हो जाएगा शांट बटा दो मीटर हो जाएगा ठीक है और गारावाइब यानि हम एच लिख सकते हैं एच बराबर दिया है अपका यहां पर एच ओन माल लिजे या इसको एच टू माल सकते हैं ठीक है इसको एच वन लिजे कि 20 मीटर क्योंकि चब उत्रे की उचाई ग्याद करने ते इसको एच टू माल लेते हैं और कुणा का जो गहराई है उसको हम एच वन माल लेते हैं ठीक है क्योंकि कुणा बेलाकार है इसलिए यह बेलाक के शुत्र पर चलेगा तो यहां पर देखिए ध्यान देने वाली बात है कि जो चबुतरा का आयतन होगा वह कुणा से निकला हुए मिटी के आयतन के बराबर होगा ठीक है तो ह हमें हाल लिख देंगे इसलिए चबुतरे का आयतन बराबर कुणा से निकाली गई मिटी का आयतन ठीक है अब देखिए चबुतरा कैसा होता है घना भाकार लंबाई गुना चड़ाई गुना उंचाई तो लंबाई चड़ाई दिया हुगा है डाइरेक्ट लिख देंगे 22 मीटर गुना 14 मीटर और गुना हमने माना है एस टू मीटर यहीं हमको निकालना है और कुणा से निकला है तो यानि कि कुणा बेलनाकार होता है इसलिए हम बेलंकायतन लिख देंगे पाई यार लिख देंगे कोई दिकत नहीं है यहां पर देखिए 22 गुना 14 मीटर हटा देते हैं कोई दिकत नहीं है अब यहां पर देखिए 22 बाटा क्या हो जागा साथ क्योंकि पाई कमान 22 बाटा साथ ही लेना है यहां पर देखिए आर आर कितना है साथ बाटा दो पावर में दो है इसको दो बार सिंपल रूप से लिख देंगे कोई दिखात होगा तो बोलिएगा एच ओन कमान है 20 ठीक है बराबर के इस साइड और इस साइड हो तो उपर उपर को कटा देते हैं ठीक है यहां पर देखे साथ साथ दूनी चलो चले इतना हो गया अब यहां पर लिख देंगे एंस्टू बराबर एंस्टू बराबर उपर वाले लिख देए साथ गुना क्या है 20 ठीक है अच्छा यहां पर भी कट जाएगा देखे साथ साथ यह कट गया और दो से कट जी गई है दो नहां में 20 तो दो पाचे 10 तो उपर बाचे 5 और इधर से दो इधर गुना है इधर आए क्या होगा भागा यहां पर हो जाएगा दो इसलिए एंस्टू बराबर यह दो दो समल कितना हो जाएगा 5 मीटर यानि कि चब उतरा का जो उचाई होगा वह धाई मीटर हो जाएगा ठीक है तो चलिए नेक्ट कोस्चन देखते हैं देखें च 3 मीटर का एक कुवा 14 मीटर गहराई तक खोदा जाता है इससे निकली हुए मिटी को कुवे के चारो और 4 मीटर एक व्रितकार वालाय बनाते हुए समान रूप से फैला कर एक बांध सब बनाए गया है ठीक है अब कहा रहा है कि इस बांध की उचाई गयात करें देखिए cm2 देख लिजी एक कुवा है कुवा से जो मिटी निकला गया है कुवा के चारो और 4 4 मेटर चोड़ा कुवा थोड़ा मسبशन थे रहेगा माली यहां से дело चौड़ा यह चार मीटर चोड़ा बांध बना गया है अब चार मिंटर चोड़ा में चार और बनाये घघाने अब कह करें अले के बदिक Quindi इसका उंचाय घाथका नहीं जो कितना स्था और यहां जो ब्यास दिया हुआ है इसका ब्यास दिया हुआ है तीन मीटर ठीक है और यहां पर इसका तिर्जय कितना हो जाएगा यहां से यहां तक कितना हो जाएगा डेड़ मीटर हो जाएगा कहने का मतलब है कि पूरा तीन है यहां से यहां तक कितना होगा डेड़न होगा ठीक है त बांध की उचाई S2 ठीक है मीटर है मीटर में है तो मीटर है माल लेंगे ठीक है अब यहाँ पर जो दिया है कुगा कुगे की गहराई यानि H1 कितना है 14 मीटर ब्यास D कितना है 3 मीटर इसलिए R1 बराबर हो जाएगा एक दसमलो 5 मीटर क्योंकि यह 3 है तो D जो है ब्यास तिर्जिया से दोगिना होता है तो उसके याधा होगा तिर्जिया अब यहाँ पर देखिए अब यह जो बलाएक सहीत जो कुगा का जो ति इसको इसको इसमें आयड कर लेंगे तो पाइड करेंगे देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर हम सबसे पहले जो कुणा का जो कुणा से निकला हुए मीटी है उसका आइतन हम पहले निकल लेंगे ते हो जाएगा इसलिए निकाली गई कि मिटी का पाइतन बराबर क्या हो जाएगा पाई आर वन स्कॉार एच वन ठीक है पाई कमांड बाइस बटा साथ आर वन है आपका डेड़ एक दसंबलों पांच गुना एक दसंबलों पांच और एच वन है 14 मिटर ठीक है अब यहां पर साथ दूनी चौदर कर जाएगा निन्यानबे आ गया तो निन्यानबे हम सिर्फ दसंबलों पांच जीरो उसको नहीं लिखेंगे यह जो अभी आइतन निकल गया है क्या है निकाली गई मिटी का आइतन और उसी मिटी को फैला कर बनाया गया ठीक है तो हम क्या करेंगे यहां पर देख लिजे इसलिए बांध का आइतन बराबर मिटी का आइतन ठीक है बांध का आइतन क्या हो जाएगा बांध का आइतन हम क्या करेंगे बांध को आइतन निकालने के लिए कुवा सहीत है हमने यहाँ पर बलाय सहीत जो है कुवा का तिर्जय निकाल लिया है तो टोटल में से जब टोटल में से माली जी यहाँ पर कुवा नहीं है तो टोटल में से उसका आयतन यो कुवा वला है हम घटा देंगे तो आराम से बांग का आयतन निकल जाएगा तो है अब यहाँ पर pi common हो जाएगा और h2 common हो जाएगा ता r2 square minus r1 square बराबर लिन्यान भे हो जाएगा यहाँ पर देखें pi h2 अब यहाँ पर एक फर्मूला आप लगा सकते हैं a square minus b square तो क्या होता है a plus b into a minus b हम उस सुत्र को लगा सकते हैं a plus b into a minus b simple रूप से इसको लिखते जाएंगे यहाँ पर देखें अब हम यहाँ पर मान रख सकते हैं तो यहोग जाएगा 22 बटस साथ गुना h2 h2 का मान निकालना है हमें क्योंकि बांद के उचाए h2 माने है ठीक है r2 अब r2 अच्छा यहाँ पर ठीक है r2 का मान कितना है 5.5 पलास एक दस अमलो 5 आरवन एक दस अमलो 5 है और r2 है 5.5 अच्छा यहाँ पर देखिए 5.5 माइनस एक दस अमलो 5 बराबर 99 देखें यहाँ पर 22 बटस साथ गुना h2 अब यह क्या हो जाएगा इसको हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा जीरो अच्छा एक साथ और गुना हो जाएगा इसमें चार से ठीक है अब बराबर 99 अब देखिए यह पूरा गुना हो गया यहाँ पर गुना लिख सकते हैं कोई दिकत नहीं है यहाँ एस्टू बराबर लिखिए बराबर 99 ठीक है और यह जो नीचे हो चल जाएगा उपर उपर है जो नीचे है जाएगा और यह हो जाएगा सच चौक अठाइस यहाँ पर हम गुना अठाइस लिख सकते हैं अब देखिए क्या होगा एक गारदू नीचे है जाएगा ठीक है यहाँ पर देखिए साथ चौक अठाइस सतनावा तिरे सत यानि कि हो जाएगा नौ बटा चार दूनी आठ अब यहाँ पर इस्टू बराबर देखिए क्या हो जाएगा अब आठ सीस में भाग कर देंगे आठ दस आठ एक बच्चा तो हो गया दस ठीक है फिर हो जाएगा आठ एक आठ दो बच चार हो गया 40 और 8 5 40 यानि की एक-डो एक-डो पांच मीटर है ठीक है तो यह हो गया आपका बान्ध की उचाई तो यहां अगर मान लीजिए आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो इसको ध्यान से देखिए आपको समझ में बिल्कुल आजाएगा यहांपर फर्मूला लग ना है तो आटू का मार रख दिए फीर माइनस की ज़िए फीर माइनस कीजिए तो उसमें थोड़ा ज़ादा मेहनत परता और ऐसे कर देने से अराम से बन जाता है तो चलिए नेक्श्ट कोचन देखते हैं कि देखें पाचवाग कोचन वाली एक लंब बिदेस्त बेलन के आकार का बरतन आइस क्रीम से पुरा भरा हुआ है तो इहां पर रेखिये एक है बरतन पूरा भ्रा अब इस आइस क्रीम को उचाई देबार संक्रीम को 12 संक्रीम भरा जाना है जिनके उपरी सीरा अर्थगोलाकार है इसको ऐसे संकु में भरना है ठीक है और यह जो है इस परकार से है माले जे जो आप लोग खाते होंगे इस परकार से रहता है संकुवाकार और इसमें भरना है पूरा उपर तक उपर जो है अर्थगोलाकार है इसकी उचाई है 12 सेंटीमीटर इ इसकी तिर्जिय कितना हैं व्यास है छे संतिमीटर व्यास कितना है छे संतिमीटर ठिक और यहां पर उपर डिया है इसका ब्यास है आप गार 12 सेंटिमीटर और उचाई दिया है 15 सेंटिमीटर चलिए पाचवा को अच्छन दिया है बेलनाकार वर्तन की उचाई इसको H1 माल लिजे 15 सेंटिमीटर हो गया दि दिया है 12 सेंटिमीटर यहाँ पर आरवर माल लिजीए 6 सेंटिमीटर हो जाएगा ऩके दिया Więc दिया है 12 सेंटिमीटर तो आधा हो जाएगा तिर्जिया यह दिहान रखिएगा इस बात का है आइस क्रीम कि अपा कि यह लिखना बहुत ही जरूरी है अब यहाँ पर देखिए औह इसका क्या है ब्यास द। याने टू कितना है छे सेंटिमीट्र है इस마 निकालना यह है कि इसमें जो परतन में राखा हुआ है ऐसे संकू कितना संकू को हम उसमें भर सकते हैं ठीक है तो सिंपल रूप से करना क्या है जिससे भाग किया जाता है उसी का संख्या निकलता है तब यहां पर देखिए क्या कहा रहा है इसलिए संकू की संख्या संकू की संख्या बराबर हो जाएगा पाई आर वन स्कॉर एच वन अब बाटा हो जाएगा एक बटा तीन पाई आर टू स्कॉर एच वन ठीक है एस्टू हो जाएगा और एक और हो जाएगा देखिए क्या हो जाएगा और दो गोला कार है तो उसको पलस करें सब्सक्राइब कोदान हो जाएगा चार रद तीन और जोला है तो इतना हो जाएगा अब यहां पर देखिए यह पाइन तो यह दोनों पाइब हो जाएगा लेकिन आपको समझ में निया कैसे गाइब हुए तो देखिए कि इसको हम एक बार ऐसे लिख देते हैं Pi R1 S1 ठीक है अब यहां पर हम 1,3 Pi कमाल लेते 1,3 Pi और R2 दोनों में है तो हम R2 कमाल ले लेंगे कोई देखती R2 S2 ठीक अब इसमें बचा क्या देखिए 1,3 Pi निकला R2 S2 बच गया यहां से पाई पाई खतम हो जाएगा अब R1 कमान रखेंगे R1 कमान देखें 6 है तेहां लिए देखेंगे 6 गुणा 6 H1 होगे आपका 15 ठीक एक बटा 3 R2 कमान कितना है R2 कमान यहां से देख लेंगे 3 गुणा 3 3 गुणा 3 और यहां पर H2 है 12 पलस 2 गुणा R2 R2 है 3 ठीक यहां से देखेंगे कर जाएगा 3 दूनी 6 3 दूनी 6 बस तिन रहने देजें 2 दूनी के 4 चार गुणा लिख देए 15 बाटा 1 बाटा 3 अब यहां पर देखेंगे क्या हो जाएगा 12 और 3 दूनी 6 बार चार यहां पर हम लिख देते हैं 18 यहां पर इसको नीचे नीचे यहां पर इसमें कटा सकते हैं 3 चार यानिके 6 हो जाएगा ठीक है चलिए थोड़ा सा यहां देख लेते हैं यह हो गया आपका 15 चोग के 60 और यहां पर नीचे बच गया 6 ठीक है 6 से कट जेगा राम से 16 हमें 60 यानिकि 10 10 हो जाएगा आपका एंसर संकुओ की संक्या ठीक है तो ध्यान से देखिएगा मैं उम्मीद करते हूं आप लोगों को समाझ में आ गया होगा तो चलिए लेक्ट वीडियो मिलते हैं जाए हिंद जाए भारत